साथियों, आज हमारा नौर्थीस सबका साथ सबका विकास के मंत्र का बहत्री नुदारण है। नौर्थीस के आबादी में बहुत विवितता है। वह अलग-अलग समुदायों के लोग है। आदिवासी और विधायी समुदायों के लोग बहुत आयत है। इक्षेत्र के लोग भाजपा पर अभूत प्रविश्वात दिखा रहे हैं। आज 39 में भाजपा के चार मुख्य मंत्री हैं। दो अन्रे राज्यों में हमारे गठबंदर की सरकारे हैं। इस सफलता का बड़ा स्थे भाजपा के कार्यकरताओं को ही जाता है। भाजपा कार्यकरताओं के इसी परिश्रन की वज़े से आज दक्षिन भारत में भी दूर दूर तक पार्ड़ी का विस्तार हो रहा है। कर्णाटका में भाजपा इतने वर्सों से मजबूत स्थिती में है। आज भी हम नंबर एक पार्टी हैं कर्णाटका में। तेलंगला में भी लोगों का एक मात्र भरोसा सिर्फ और सिर्फ भाजपा है। आंदर पुदेश में लोगों का भाजपा पर विश्वास दिनों बिन बढ़ता चला जा रहा है। तामिल नाडू और केरला में भाजपा हर जीले में हर बूत पर दिनों दिन मजबूत हो रही है। एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना के साथ हो रहा भाजपा का इविस्तार। हमें सीटों के मामले में और वोट शेर के मामले में सभलता की नई उचाईयों पर ले जाएगा। लेकिन साथ हो मैं एक बात और भी कहना चाहता हूँ। भाजपा को केवल उसकी प्रेजन्स और प्रभाव से नहीं समझा जा सकता है। भाजपा को जानने के लिए उसके स्वभाव को भी समझना जरूरी है। और भाजपा का स्वभाव है नूतन्ता, आधुनिक्ता, नूतन्ता हमारी निष्ठा है और आधुनिक्ता हमारी अवधारना है। इसलिए बीजेपी के बल चुनाव, लड़ने और जीतने के सिवित नहीं है। बीजेपी एक व्यवस्ता है, बीजेपी एक विचार है, बीजेपी एक संगठन है, बीजेपी एक अंदोलर है। बीजेपी विकास की भी प्रेणा शक्ती है, और बीजेपी बडलाव की भी प्रान शक्ती है। बीजेपी ने सियासत की सोच को बडला है, और समावेश के नए मानकों को जन्म दिया है। और इसका एक उदारा है, भाजपा का सदस्यता अभ्यान और इसके माध्यम से पार्टी का विस्तार। एक समय था, जब हम राज्यों में राज्यस्तर की कमिटी बन जाए, तो हम सोच रहे थे कि चलिए उस राज्य में जंडा गाड दिया। फिर थोड़ा समय और बीता, कारकरताओं ने परिश्रम किया, फिर हम हिसाब लगाने लगे कि फिर कितने जिले हैं जहां कमिटी बनी है, कितने जिलों में कमिटी बाकी है, कब पूरा करेंगे। फिर हम एक कदम आगे चलिए, फिर हम सोच रहे हैं कि चलों जीले तो हो गए, बताओ भई कितने तहसिल में कमिटी बनी हैं, कितने ब्लॉक लेबल पर कमिटी बनी हैं, फिर शक्ति केंदर आया, फिर बूठ पर फोकस हुआ, और आज, आज हम पन्ना प्रमुक तक पहुंच बाजपा, बाजपा पहली पार्टी है, जिसने पार्टी की व्यवस्ता में संविधानिक रुप से महिलाओं के लिए पद की व्यवस्ता की हैं, संविधान के तहर्श, भाजपा पहली ऐसी पार्टी है, जो अपने कारकरताओं को नए अवसर देने इल के लिए निरंतर तद्पर रहती है, हमने पार्टी की समितियों में, कमिटियों में हर बार पचीस प्रतीशत नए लोगों को लाने की व्यवस्ता शुरू किये हैं, हम कारकरताओं की इसी तांकत से सत्ता के सीखर तक पहुँचे हैं, लेकिन हम भले ही सत्ता के सीखर पर पहुँचे हो, लेकिन हमारे पाओं आज भी उतने ही जमीन पर हैं, जितने 1980 में हुआ करते थे। भाजपा में ऐसे कारकरताओं की बहुत बड़ी फोज है, जो कस्ट उठा कर, परेशानी जेल कर, करतव्य भावना से लगातार देश सेवा में जुटे रहते हैं। हम जहां भी काम करते हैं, सामुहिकता की भावना से काम करते हैं, टीम वर्ग के साथ काम करते हैं। भाजपा वो पार्टी हैं, जिसमें मुक्त चिंतन होता है, नए बिचार स्रिजित होते हैं, नए बिचारों का सम्मान होता है। चिंतन और अध्यन करने वाले एक बहुत बड़ा वर्ग। हमारे भाजपा परिवार का विशाल, विस्तार है, हिस्सा है, बट व्रुक्ष की भार्टी है। भाजपा वो पार्टी हैं, जिसमें समाद के अलग-अलग वर्गों को प्रतिनी दित्व देने के लिए भाजपा में हर मोर्चा अपनी सामाजि भुमिका में सक्रिय भी होता है, प्रभाव शाली भी होता है। झाल झाल